आरियन खान को बचाने सुप्रीम कोर्ट पहुंचे शिवसेना नेता NCB की भूमिका की जांच कराने की भी मांग मुमई क्रूज ड्रक्स पार्टी का मामला अब सुप्रीम कोर्ट तक जा पहुंचा है शिवसेना नेदा किशोर तिवारी ने सुप्रीम कोर्ट में शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान के समर्थन में याचिकात दायर की है और आरोपियों के मालिक अधिकारों का हवाला दिया है शिफसेना नेता किशोर दिवारे ने चीफ जश्टिस एनवी रमन्ना के इस मामले पे स्वतंत्र संग्यान लेने की मांग की है आगे इस मामले में गिरफतार आरियन खान के मौलेक अधिकारों की रक्षा की मांग भी की गई है शेफसेना नेता ने अपनी याचिका में आगे लिखा है कि इस ड्रग्स मामले में नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की भूमिका की भी जाच होनी चाहिए याचिका में इस मामले की न्याइक जाच कराने की मांग की गई है फिलाल आर्यन खान ओथर रोड जेल में बंध है उनके वकीलों ने मुंबई के सेशन्स कोट में जमानत की याचिका डाली थी जिस पर सुनवाई हो चुकी है कोट अपना फैसला 20 अक्टूबर को सुनाने वाला है बता दे कि इस मामले में आर्यन खान के अलावार मुनमन धमेचा, अर्बाज मर्चिन्ट, नुपुर सारिखा, इसमिद सिंग, मोहग जैसवाल, विकरंद छोकर और गोमिच छोपडा को गिरफतार किया गया है उनके खिलाफ NDPS कानून के तहट मामला दर्श किया गया है आर्यन खान की बात करें तो उन पर आरोप है कि वो ड्रग्स लेने और बड़े कॉंस्पिरेसी का हिस्सा है NCP के मताबिक आर्यन रेफ पार्टी में अपने दोस्त अर्बास मर्चिंट के साथ ड्रग्स लेने वाले थे अर्बास के बात से 6 ग्राम नशीले पदार्थ बरामद हुए है